Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, Manipur State में NEET 23 का Exam जो पोस्टपोन्ड हो गया था उसकी डेट अनाउंस हो चुकी है। ये थर्ड से फाइव जून 23 में से किसी भी एक डेट को Exam होगा, यानी कि ये Exam third June, fourth June या फिफ्थ जून में से किसी भी एक डेट को हो सकता है। इसमें खुशी की बात यह है कि Manipur State में Exam पोस्टपोन्ड होने के कारण जो नीट की आंसर की और Result डिले हो रहा था वो अब जल्द ही आ जाएगा। यानी कि अभी Manipur State में, अ, Manipur State के कैंडिडेट का Exam हो जाएगा तो जल्द ही आंसर की और Result आ जाएगा। इसी के regarding NTA ने एक पब्लिक नोटिस जारी किया है जिसमें Manipur State में Exam date और Exam सेंटर के बारे में जानकारी दी है। ये जो आप पब्लिक नोटिस देख रहे हैं इसमें Exam जो प्रपोज्ड डेट है, Exam डेट, वो नीट यूजी के लिए थर्ड से फिफ्थ जून 23 तक है, यानी कि इन तीनों डेट में कोई एक डेट हो सकती है। सीयूईटी यूजी के लिए, अ, फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवन्थ और एट जून 23 और सीयूईटी पीजी के लिए 5 से 17 जून 23 तक ये प्रपोज्ड डेट रखी गई है NTA की तरफ से। अब यहाँ पर NTA की तरफ से कैंडिडेट को Exam सेंटर चेंज करने के लिए भी ऑप्शन दिए हैं, यानी कि कैंडिडेट, ऐसे कैंडिडेट जो पहले, अ, नीट यूजी का Exam नहीं दे पाए थे, सीयूईटी यूजी का Exam नहीं दे पाए थे Manipur State के कैंडिडेट, वो कैंडिडेट अपना Exam सेंटर चेंज कर सकते हैं। वो इनमें से कोई एक Exam सेंटर ऑप्ट कर सकते हैं। तो ये Exam सेंटर यहाँ पर जो हैं वो हैं आइजोल मिजोरम का है, इसमें कोहिमा और दीमापुर है नागालैंड का, शिलोंग मेघालय का है, गुवाहाटी आसाम, जोरहाट आसाम, सिलचर आसाम, कोलकाता वेस्ट बंगाल, दिल्ली, बेंगलोर और इम्फाल मणिपुर का। तो ये 10 Exam सेंटर हैं। इन Exam सेंटर के लिए कैंडिडेट अपना Exam सेंटर चेंज कर सकते हैं, इनमें कोई एक Exam सेंटर ऑप्ट कर सकते हैं। अब Exam सेंटर चेंज करने के लिए कैंडिडेट को यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें पहला ऑप्शन आईवीआरएस सिस्टम का है, जो 26 मई सुबह 7 बजे से लेकर के 30 मई शाम 7 बजे तक उपलब्ध रहेगा। इस विषय पर सभी कैंडिडेट को उनके रजिस्टर्ड मोबाइल पर एक मैसेज भेजा जाएगा। कैंडिडेट आईवीआरएस के थ्रू इस फैसिलिटी को अवेल करने के लिए अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर का यूज कर सकते हैं। तो ये पहला ऑप्शन है। Manipur State के ऐसे कैंडिडेट जिनका Exam अभी नहीं हुआ है और वो Exam सेंटर चेंज करना चाहते हैं तो वो आईवीआरएस सिस्टम के थ्रू अपना ये एग्ज़ाम सेंटर चेंज कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन दूसरा ऑप्शन ये है कि यहाँ पर कुछ सिटी कोऑर्डिनेटर्स दिए गए हैं, उनकी एक लिस्ट दी गई है, तो वहाँ पर कैंडिडेट कांटेक्ट कर सकते हैं या फिजिकली तौर पर जाकर के उस ऑफिस में अपना एप्लीकेशन नंबर, नेम वगैरह सब कुछ पूरी डिटेल दे करके अपना एग्जाम सिटी चेंज करवा सकते हैं। ये लिस्ट मैं आपको नीचे दिखाऊंगा, जहां पर ये सिटी कोऑर्डिनेटर की लिस्ट है, वहां पर कैंडिडेट जाकर के अपना एग्जाम सिटी चेंज करवा सकते हैं। इसके अलावा तीसरा ऑप्शन ये है कि NTA के हेल्पलाइन नंबर, टेलीफोन नंबर पर भी आप बात कर सकते हैं, zero double one four zero seven five nine triple zero या zero double one six nine double two double seven double zero पर आप बात कर सकते हैं। ट्वेंटी सिक्स से लेके थर्टी मई ट्वेंटी थ्री सुबह सात बजे से लेके शाम के सात बजे तक आप बात कर सकते हैं। वहां से भी आप ये अपना एग्जाम सेंटर चेंज करवा सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन ये है कि आप एसएमएस भी भेज सकते हैं, यहाँ पर ईमेल भी भेज सकते हैं। तो एसएमएस और ईमेल की डिटेल भी दी गई है। आइजॉल सेंटर के लिए एसएमएस के नंबर दिए गए हैं, हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं, गुवाहाटी के लिए दिए गए हैं, कोलकाता के लिए दिए गए हैं, नीट यूजी, सीयूईटी यूजी और सीयूईटी पीजी के लिए ईमेल आईडी दिया गया है। तो इस ईमेल आईडी पर अपनी डिटेल्स भेज के जो एग्जाम सेंटर आप ऑप्ट करना चाहते हैं उसका नाम आप सेंड कर सकते हैं। तो ये काफ़ी सारे ऑप्शन दिए गए हैं एग्जाम सेंटर चेंज करने के लिए ऐसे कैंडिडेट जो मणिपुर से हैं और जिनका नीट यूजी का एग्जाम पहले नहीं हुआ था। इसके बाद जैसे ही एग्जाम सेंटर चेंज हो जाएगा, कैंडिडेट के मोबाइल पर उसे इंटीमेट कर दिया जाएगा कि उसका एग्जाम सेंटर चेंज हो चुका है। उसके बाद वो एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। एडमिट कार्ड NTA की वेबसाइट, जो नीट की वेबसाइट है, नीट का एडमिट कार्ड है तो नीट की वेबसाइट से, सीयूईटी का जिसने फॉर्म अप्लाई कर रखा है वो सीयूईटी की वेबसाइट से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट जो एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर सकते, जहां पर इंटरनेट की सुविधा नहीं है, तो उनके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में भी भेज दिया जाएगा। और इसके बाद में जो हेल्प सेंटर है, सीडी कोऑर्डिनेटर जो हेल्प सेंटर है, ऑफिस है उनका, वहां पर भी ये एडमिट कार्ड अवेलेबल होंगे, वहां से भी आप कलेक्ट कर सकते हैं। इसमें ये जो एनेक्सर वन है, इसमें ये सिटी कौन से स्टेट में कौन सा सिटी है, ये सिटी कोऑर्डिनेटर की पूरी लिस्ट है। इस पर आप मोबाइल नंबर से बात भी कर सकते हैं, मेल भी भेज सकते हैं, फिजिकली तौर पर आप जाकर के वहां पर मिल भी सकते हैं। तो ये टेन सेंटर्स हैं, यहां पर आप जाकर के मिल सकते हैं, अपना एग्जाम सेंटर चेंज करवा सकते हैं। तो ये मणिपुर स्टेट के कैंडिडेट के लिए इंफॉर्मेशन है। तो ये खुशी की बात है कि जो एग्जाम है वो अभी जल्द हो जाएगी, तीन से पाँच जून के बीच में हो जाएगी और Result भी जल्दी आ जाएगा और आंसर की भी जल्द ही रिलीज हो जाएगी। अभी तक ये काफ़ी स्टूडेंट्स को ये हो रहा था कि कब Exam होगा, कब Result आएगा, Manipur State का Exam बाकी है तो अभी कितना समय लगेगा, तो वो अनिश्चितता थी वो अभी दूर हो चुकी है और ये जल्द ही अभी Result आ जाएगा। तो ये जानकारी थी NTA की पब्लिक नोटिस के बारे में। इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। ये चैनल आप सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।